सब्सक्राइब किजी ये Facts in Hindi चैनल को और बेल आइकोन को दाबाए सबसे पहले अपते देखने के लिए दोस्तो आज हम बात कारेंगे के किन्णर के कुछ दस रोचक Facts के बारे में तो दोस्तो ये Facts जानने के लिए आप हमारा वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरू देखना बिल्कुल एंड तक तो दोस्तो पहला है जोतिश के अनुसार वीर्या की अधिक्ता से पुरुष उत्पन्न होता है रक्त की अधिक्ता से स्री उत्पन्न होती है वीर्या और रक्त समान हो तो किन्णर संतान उत्पन्न होती है दूसरा किनर की दुवाएं किसी भी विक्ति के बुरे समय को दूर कर सकती है अगर आप धनलाप चाते हैं तो किसी किनर से एक सिक्का लेकर जेब में रखे इससे लाव होता है तीसरा एक मान्यता है कि ब्रह्मा जी की छाया से किनरों की उत्पत्ति हुई है दूसरी मान्यता यहा है कि अरिष्टा और कश्चप रुशी से किनरों की उत्पत्ति हुई है चौथा किसी नए किनर को समाज में शामिल करने के भी नियम है इसके लिए कई रिती रिवाज है जिनका पालन किया जाता है नए किनर को शामिल करने से पहले नाजगाना और सामोही को भोज किया जाता है पांच, किसी किनर की मुरत्यों के बाद उसका अंतिम संस्कार बहुत ही गुपता तरीके से किया जाता है छे, किनरों की जब मुथ होती है तो उसे किसी गेर किनर को नहीं दिखाया जाता ऐसा माना जाता है कि एसा करने से परने वाला अगले जन्म में भी किनर ही पैदा होगा किनर मुरत्यों को जलाते नहीं बलकी दफनाते है साथ, हिजडों की शवयात्राय रात्री को निकाली जाती है शव यात्रा को उठाने से पूर्व जूतो चपलों से पीटा जाता है किनर के मरने के बाद पुरा हिजड़ा समुदाए एक सपताहा तक भूका रहता है आट किनर समाज की सबसे बड़ी विशश्ता है मरने के बाद यहां मातम नहीं बनाते किनर समाज में मान्यता है कि मरने के बाद इसक नरकरुपी जीवन से छुटकारा मिल जाता है इसलिए मरने के बाद हम खुशी मनाते है यह लोग स्वयम की पैसों से कई दान कारे भी करवाते है ताकि पुन उन्हें इस रूप में पैदा ना होना पड़े नौ भारत देश में किनरों की चार देविया है दस यदि कुनली में बूद गरह कमज़र हो तो किसी किनर को हरे रंकी चूडिया वसाड़ी दान करनी चाहिए इससे लाब होता है दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा तो दोस्तों पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दीजेगा और कुछ सवाल या सुचा हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना दोस्तों आपके सपोर्ट की हमारे चैनल को बहुत जरूरत है तो सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दिजेगा और दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और जय हिन कर दोस्तों हुँ मुदान थै insists